दीदी जय जय करे जो।
Hey everyone welcome back to my new blog. स्वागत करती हूँ आप सबका मेरे YouTube channel नीतू जीतू में। तो गाइस कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। तो
पर मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ क्योंकि शादी के घर थे और बहुत ज़्यादा भागा भागी हो गया था। थक बहुत गई हूँ, पर सच बोलूँ तो एंजॉय भी बहुत किया था हम लोगों ने। बहुत मज़ा आया था शादी के हर फ़ंक्शन में। बट ऐसा था कि सोने को कम मिल रहा था क्योंकि जितने भी रस्म थे, वो सारे सुबह के टाइम में ही थे, जिसकी वजह से सुबह जल्दी उठना पड़ रहा था और रेडी होना, फिर सारे रस्मों में जाना। तो इसलिए थोड़ा सा थक गई हूँ, जो कि मेरे चेहरे से भी पता चल रही है, आप देख रहे हो। अभी भी ऐसा लग रहा है कि सो जाऊँ थोड़ा थोड़ा सो जाऊँ, नींद पूरी आँख में भरी पड़ी है। कि बारात तो सुबह ही जा चुकी थी और दुल्हन की विदाई भी सुबह ही हो गई थी। तो पतिदेव ने ऐसा कहा कि चलो सब मिल के थोड़ा मार्केट घुमाते हैं। तो फिर हम लोग मार्केट चले गए थे। फिर जब मार्केट से हम लोग रिटर्निंग आए तो वो शाम हो चुकी थी और घर पर आते ही बुआ जी ने कहा कि कल सुबह में दुल्हन को पग फेरे के लिए लेने जाना है। तो अगेन सुबह उठे हम लोग और सुबह फिर वही भागा भागी थी, जो कि नींद तो लग ही रही थी, बट दुल्हन की को लेने जाना था तो इसकी सारी तैयारियाँ भी फिर करनी थी। तो अब तो ये सारे कंप्लीट हो चुके थे और इसके बाद फिर हम लोगों ने दुल्हन को लेने के लिए हम लोग निकल गए।
तो गाइस फाइनली हम पहुँच चुके हैं दुल्हन के घर उसके पग फेरे के लिए। और हमारे साथ सभी लोग आए थे मतलब बहुत सारे फैमिली मेंबर आए थे, हम सब मिलकर आए थे दुल्हन को लेने के लिए। और इसके बाद यहाँ पर काफ़ी अच्छे से हमारी खातिरदारी भी हुई। हम सब लोगों ने बहुत इंजॉय भी किया, बहुत मज़ा आया। इवेंट दुल्हन के ससुराल वाले बहुत ही अच्छे हैं, इनकी फैमिली बहुत अच्छी है, सबको काफ़ी पसंद आए थे। अब और अब स्टार्ट अब स्टार्ट है, जाने की तैयारी कर रहे हैं हम लोग, स्टार्ट हो चुके हैं, जाने के लिए हम लोग तैयार हो चुके हैं। और गैस आप देख सकते हैं यहाँ दुल्हन द्वार पूजा कर रही हैं। इसके बाद विदाई की रस्में होंगी, फिर हम लोग दुल्हन को लेके वापस घर आएंगे। अभी तक मैं बताना चाहूँगी काफ़ी टाइम भी हो चुका है, दोपहर काफ़ी हो गई हैं। सो अब हम लोग खाना पीना भी हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और अब हम लोग यहाँ से निकलने वाले हैं। सो देखती हूँ, आने में तो काफ़ी टाइम लग गया था, अब जाने में कितना टाइम लगता है। तो गाइस आप देख सकते हैं सब जाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं, द्वार पूजा भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम सब निकलने वाले ही हैं, बस इसकी तैयारियां ही चल रही हैं, सारे लोग वेट कर रहे हैं जाने की। अब तो गाइस फाइनली हम लोग घर जाने के लिए निकल चुके हैं और अब हम लोग घर जा रहे हैं। तो गाइस फाइनली हम घर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर दुल्हन की स्वागत हो रही है, घर पर पूजा हो रही है, क्योंकि कहते हैं बेटियां जब घर पे फर्स्ट टाइम आती हैं तो उनकी आरती वारती उतारी जाती हैं, तो यही हो रहा है। सो गाइस मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे चैनल को। मिलती हूँ।